Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ हरी मटर की कचौरी, क्योंकि अभी सर्दियों का सीज़न है तो इस सीज़न में मटर बहुत ज़्यादा आ रखी हैं। तो चलिए आज हम बनाते हैं हरी मटर से कचौरी, और इसे एक बार बनाकर आप तीन से चार दिन तक आराम से खा सकते हैं। तो कचौरी में अंदर फिलिंग के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है खूब सारा हरा धनिया, थोड़ी सी अदरक, तीन चार हरी मिर्च और एक कटोरी मटर। आप चाहें तो यहाँ पे इसमें थोड़ा सा लहसुन भी डाल सकते हैं। सबसे पहले एक पैन में थोड़ा सा घी लेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, और इसमें हम करेंगे मटर को फ्राई। ये मटर यहाँ पे हमें हल्के से सेकने हैं ताकि मटर जो हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। बहुत ज़्यादा इसको घी में फ्राई नहीं करेंगे, घी भी थोड़ा सा ही डालेंगे। और ये मटर जो हैं ये फ्राई हो गए हैं, तो तब तक हम जो हरा धनिया है उसको पीस लेते हैं। इसकी चटनी बनानी है, लेकिन इसमें यहाँ पे हमें पानी या दही नहीं डालना है, इसको सूखा ही ग्राइंड करना है। तो ये देखिए ये मोटा मोटा जो है ग्राइंड हो गया है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है बिल्कुल बारीक। तो इसे हम निकाल लेंगे एक बाउल में। और जो मटर हैं ये ठंडे हो गए हैं। मटर ठंडे होने के बाद इसे भी हम मिक्सी में थोड़ा सा ग्राइंड कर लेते हैं। मटर को हल्का सा फोड़ना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है। मटर जो है वो दिखने चाहिए इसमें, तो बिल्कुल हल्का सा इसको ग्राइंड करेंगे ताकि मटर के सिर्फ दो पार्ट हो जाएं, ऐसे ही इसको करना है। ये देखिए, तो इसे भी हम धनिए की जो हमने चटनी टाइप से बनाई थी उसी के साथ ही निकाल लेते हैं और इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इसे रख देते हैं अब एक साइड में, तब तक हम तैयार करते हैं अब सूखे मसाले अंदर फिलिंग के लिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक पैन और इसमें डाला है दो चम्मच धनिया। ये साबुत धनिया मैंने लिया है और इसी में अब मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सौंफ। ये खाने वाली जो मीठी सौंफ होती है वो सौंफ नहीं है, जो आ, मसालों में यूज़ होती है वो सौंफ है। और इसे हम सूखा ही रोस्ट करेंगे, इसमें कुछ घी वगैरह नहीं डालना है। ये अच्छे से मसाले जो हैं ये रोस्ट हो गए हैं और इसे अब हम कूट लेते हैं हल्का सा। ये हमें दरदरे ही पीसने हैं, मोटे मोटे रखने हैं, ज़्यादा बारीक मसाले इसे नहीं कूटने हैं। ये देखिए ये मसाले जो हैं ये कूट गए हैं। अब हम एक पैन और लेते हैं और इस पैन में अब मैं डालूँगी थोड़ा सा घी। इसमें थोड़ा सा आधी चम्मच से ज़्यादा घी हम यूज़ करेंगे क्योंकि हमें मसाले पकाने हैं। अगर कम घी डालेंगे तो मसाले जल जाएंगे। घी गर्म होने के बाद में इस मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा साबुत जीरा, थोड़ी सी हींग और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर। ये आप एक से दो चम्मच ऐड कर सकते हैं। ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो सिर्फ कलर के लिए होती है। थोड़ा सा गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी और ये है भुना हुआ जीरा, आधा चम्मच, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है अमचूर पाउडर। और इन सबको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और ये देखिए, ये जो है मसाले इसमें चिपकने नहीं चाहिए। और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ एक चम्मच नमक। ये मैंने मटर के हिसाब से लिया है क्योंकि हमारे पास, मेरे पास जो है मटर ज़्यादा नहीं है, थोड़े ही हैं। और ये मसाला भुनने के बाद में मैंने अब यहाँ पे ऐड किया है दो चम्मच बेसन। ये दो चम्मच बेसन लेके और इसको अच्छे से, इसमें लम्ब्स नहीं, गांठे गांठें नहीं होनी चाहिए, इसको अच्छे से हम भून लेंगे। इसे दो से तीन मिनट जब तक भूनना है, जब तक कि अच्छे से बेसन भुन ना जाए और उसकी खुशबू ना जाए। बेसन भुनने के बाद में इसमें जो हमने धनिया पाउडर और मसाले जो कोर्सली ग्राइंड किए थे उनको डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसी में मैं डाल देती हूँ ये जो हमारे पास कुटे हुए मटर थे और धनिया का जो पेस्ट था, इसको ऐड करके एक से दो मिनट के लिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। जो हमने बेसन डाला है इसकी वजह से हमारी जो फिलिंग है वो बहुत ही अच्छी इसकी बाइंडिंग हो जाएगी। तो इसे अब निकाल देंगे एक अलग से प्लेट में। तब तक हम कचौरी का आटा लगा लेते हैं। आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी मैदा और इसमें अगर एक कटोरी मैदा है तो उसका वन थर्ड इसमें हम ऑयल डालेंगे। ये मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है और इसमें नमक डाल देंगे। आप यहाँ पे रिफाइंड ऑयल की जगह पे घी भी ले सकते हैं। अगर आप घी डालते हैं तो और ज़्यादा खस्ता बनेंगी कचौरियाँ, लेकिन मैंने यहाँ पे इसमें रिफाइंड ऑयल डाला है। और ऑयल हमें इतना डालना है कि जब हम इसकी गांठें बना के देखें, मुट्ठी बना के देखें तो वो एक लड्डू सा बन जाए। और तेल अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब थोड़ा सा ठंडा पानी लेके और इसको आटा लगा लेंगे। ये पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो आटा जो है वो बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। और कचौरी का आटा जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है। ये देखिए, ये आटा जो है ये बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। तो आटा लग गया है। इसे अब हम पाँच से सात मिनट के लिए ढक के रख देते हैं जब तक कि मैदा अच्छे से सेट ना हो जाए। तब तक ये जो हमारे मटर का मसाला है ये ठंडा हो गया है, तो इसकी हम बॉल्स बना के रख लेते हैं। ये बॉल्स जो हैं छोटे-छोटे साइज़ के बनाएंगे, ज़्यादा बड़ी बॉल्स नहीं बनाएंगे। अगर मसाले की ज़्यादा बड़ी बॉल्स बनाएंगे तो हमें मैदा की भी उससे डबल बॉल बनानी पड़ेगी, तो इसलिए इसकी हम छोटी-छोटी बॉल्स बना के और तैयार कर लेते हैं। एक कटोरी जो मटर हमने लिए थे उसमें आठ से नौ बॉल्स बनकर तैयार हो गई हैं। तो ये हमारे जो मैदा है ये अब सेट हो गया है। इसे एक बार हल्का सा और गूंथेंगे। ज़्यादा इसमें मैदा को बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है। अगर बहुत ज़्यादा हम लगाएंगे तो मैदा वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, फिर हमारी जो कचौरियाँ हैं उसमें खस्तापन जो है वो बहुत कम आता है।
तो इसलिए इसको हल्का सा ही लगाएँगे। और ये देखिए, ये जो हमारी मसाले की मटर की जो बॉल है उससे डबल जो है वो मैदा की बॉल होनी चाहिए। अगर मैदा की बॉल हम छोटी बनाते हैं और फिर उसमें हम मटर की बॉल रखेंगे तो वो कचौरी अच्छे से फूल नहीं पाती है और उसमें मसाला जो है वो बाहर निकलने लग जाता है। अब इसे हम हल्के हाथों से चपटा करेंगे। इसे बेलने के लिए हमें बेलन का यूज़ नहीं करना है, हाथ से ही हम इसको अच्छे से थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इसके बीच में अब मटर की बॉल रख देंगे और इसको अच्छे से बंद कर देंगे। इसका जो जॉइंट है वो जॉइंट नहीं रहना चाहिए, घुमा के अच्छे से सेट कर देंगे, नहीं तो जो इसका जॉइंट खुल जाएगा तो फिर उसमें अंदर से तेल चला जाएगा। तो और इसे ऐसे हाथों से ही थोड़ा-थोड़ा बड़ा करेंगे। ध्यान ये रखना है कि जब हम इसे बड़ा करते हैं तो ये बॉल जो मैदे की बॉल है ये फटनी नहीं चाहिए, वरना तो सारा तेल जो है फिर इसके अंदर ही चला जाएगा। तो ये देखिए, ऐसे ही करके हमें सारी कचौरियाँ जो हैं वो तैयार कर लेनी है। ये देखिए, मैं आपको दूसरी बना के दिखाती हूँ। इसे हाथ से ऐसे ही बड़ा करना है और उसमें हम मटर की बॉल को रखेंगे और ऐसे घुमा के उसका जॉइंट जो है वो अच्छे से जोड़ देंगे और जो एक्स्ट्रा आटा है उसे निकाल देंगे और फिर हथेली की मदद से इसको थोड़ा सा बन, बड़ा करेंगे। आप कचौरी चाहें तो बड़ी भी बना सकते हैं और छोटी भी बना सकते हैं। अब मैंने लिया है एक कढ़ाई में तेल और इसे करेंगे सिम गैस पे गरम। एकदम फुल गैस पे गरम नहीं करेंगे, तेल जो है वो ज़्यादा गर्म हो जाएगा। तेल में देखिए मैंने छोटा सा मैदा का टुकड़ा डाल के चेक किया है, तेल जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं है। तो इसी में हम कचौरियाँ डाल देंगे जो हमने तैयार की हैं। तेल वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा तेल गर्म होगा तो कचौरी के बाहर की जो लेयर है वो एकदम से ब्लैक हो जाएगी, पक जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो तेल को हमें हल्का गर्म ही करना है और इसी पे हमें कचौरी को पकाना है और सिम गैस पे ही इसे धीरे धीरे पकाएंगे तो हमारी कचौरी जो है वो एकदम फूली फूली बनेगी और क्रिस्पी भी बनेगी। तो इसे बनाने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो धीरे धीरे आप एक साथ तीन से चार कचौरियाँ तेल में डालें और पकाएं और इसे एकदम ब्राउन कलर होने तक हम पकाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारी कचौरियाँ जो हैं ये बनकर तैयार हो गई हैं। सारी कचौरियाँ ऐसे ही एक एक करके तल लें और ये एकदम खस्ता बनी है और बहुत ही चटपटी बनी है। मैंने यहाँ पे प्याज लहसुन का यूज़ नहीं किया है, आप चाहे तो कचौरी की फिलिंग में प्याज लहसुन का यूज़ भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। Thank you.